गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का हमारा सब्जेक्ट है मैथ्स। लास्ट टाइम जब मैथ्स का सब्जेक्ट था तो हमने नंबर 43 एंड 44 सीखा था। उसके बाद आज हम सीखेंगे नंबर 45 एंड 46। तो यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने ऊपर 45 लिखा है और उसका स्पेलिंग लिखा है F O R T Y F I V E 45। यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में 45 लिख दिया है। बाकी के जो बॉक्सेस है उसमें आपको खुद लिखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम 4 और उसके बाजू में 5। तो क्या बन जाएगा ये 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45। ओके, इस तरह से ये 45 आपको लास्ट तक कंप्लीट करना है और उसके बाद हम देखेंगे नंबर 46। तो ये देखो बच्चों, यहाँ पे मैंने 46 लिख दिया है और उसका स्पेलिंग है F O R T Y S I X 46। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन में मैंने 46 लिख दिया है। बाकी के जो बॉक्सेस है उसमें आपको खुद लिखना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखेंगे हम 4 और उसके बाजू में 6। 4 6 46, 4 6 46, 4 6 46, 4 6 46, 4 6 46। ओके, इस तरह से 46 आपको नीचे तक कंप्लीट करना है और उसके बाद हम लिखेंगे टेक्स्ट बुक में। तो ये देखो बच्चों, ये है हमारी टेक्स्ट बुक में page number 54 and 55। Page number 54 पे सबसे पहले दिया है हमें 45, तो 40 एंड 1 2 3 4 एंड 5 और उसका स्पेलिंग होता है F O R T Y F I V E 45। तो यहाँ पे जो फर्स्ट डॉट है उसके पास आपको लिखना है 4 और दूसरे डॉट के पास 5। तो ये क्या बन जाएगा आपका 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45, 4 5 45। ओके, इस तरह से नीचे की 3 लाइन से वो भी आपको कंप्लीट करनी है। फिर यहाँ पे दिया है 46, तो 40 एंड 1 2 3 4 5 एंड 6। तो इसका स्पेलिंग होता है F O R T Y S I X 46। तो यहाँ पे जी फर्स्ट डॉट है वहाँ पे लिखेंगे हम 4 और दूसरे डॉट के पास 6। तो ये बन जाएगा हमारा 4 6 46, 4 6 46, 4 6 46, 4 6 46, Four six forty six. Okay, इस तरह से नीचे की थ्री लाइन से वो भी आपको कंप्लीट करनी है। फिर ऐसा सेम टू सेम हमें बाजू के पेज नंबर फिफ्टी फाइव पे भी दिया है, वो भी आपको खुद से कंप्लीट करना है और उसके बाद इन सब के फोटोज खींच के मुझे सेंड करना है। Okay, bye bye.